Hey guys, this is Sarthak and you are watching ModX Tech दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे that why you should go with the Ryzen 5 3500 instead of Intel का i5-9400F यसा क्या better हम लोग को देखने को मिलता है AMD के Ryzen 5 3500 के अंदर जो कि मैं आप लोग को recommend कर रहा हूँ तो जानेंगे इस वीडियो के अंदर की कैसी क्या क्या चीज़े हम लोग को extra benefits देखने को मिलते है AMD के process के साथ तो चलिए उस तो फड़ापट से इस वीडियो को अब हम शुरू करते है So guys, यहार मेरे चैनल के उपर बात कर जाती है ऐसे ही PC related contents के ही बारे में तो अगर आप लोग का इंट्रेस्ट है इनी सब चीज़ों के अंदर तो दबाऊ सब्सक्राइब के बटन को साथ ही में दबाऊ सब्सक्राइब के बटन को भी ताकि मैं फ्यूचर में चूब भी नहीं वीडियो डालूँगा मिल जाएगी आप लोग को उसकी instant notification तो अब बढ़ते हैं हम वीडियो में आगे और बात करते है कि क्यूं AMD का Ryzen 5 3500 बेटर है Intel के Core i5 9400F से देखो बस सबसे पहले हैं खमाल की बात यह करते हैं कि भाई AMD क्या कर रहा है चलो हम भी एक काम करते हैं iGPU हटा देते हैं और फिर अपने processors को सस्ता करके बेचेंगे जैसे कि हमारे i3 9100F और i5 9400F आये थे market के अंदर तो फिर AMD ने कहा कि भाई अब तुम ये भी निकाल रहे हो तो भाई हमारा याप भी competition होना चाहिए तो हम भी क्या करेंगे इसी के आसपास में एक processor निकाल देंगे तो उन्होंने Ryzen 5 3500 निकाल दिया है दोनों ही processors के अंदर हम लोगो 6 को 6 thread देखने को मिलते हैं So what makes them different क्या चीज उनको different बनाती है एक दूसरे से तो उस चीज के बारे हम बात करते हैं और इनी सब चीजों की वज़े से मैं यह processor आप लोगो recommend कर रहा हूँ आप देखो भी जो AMD का processor है इसके अंदर हम लोगो 16 MB की cache memory देखने को मिलती है जबकि जो हमारा i5-9400F है उसके अंदर हम लोगो सिर्फ 9 MB की cache memory मिलती है तो कहीं न गई थोड़ा बहुत cache memory जादा होनी की वज़े से हम लोगो जो performance उसके अंदर थोड़ा बहुत difference आ जाता है और बिल्कुल practical यह आप लोगो बताओ ना तो दोनों ही processors जो होंगे ना वो gaming के अंदर बिल्कुल लगबख same to same perform करने वाले है कोई सा game में कोई सा processor आगे होगा कोई सा game में कोई सा processor आगे होगा बट फिर भी हमें AMD के साथ कुछ extra benefits मिलते हैं जिसकी वज़े से मैं आप लोगो यह recommend कर रहा हूँ क्या हैं वो extra benefits उसके बारे में बात करते हैं देखो सबसे पहली चीज तो यह है अगर आप AMD के साथ जाते हो तो आप आजओगे AM4 platform के उपर तो आपके पास होगा future upgradability देखो future upgradability होने का फायदा यह होता है कि आपने आज एक Ryzen 5 3500 buy कर आप future में आपका मन हुआ अगर आपके पास एक decent सा B450 motherboard के साथ आप उसे pair करते हो then आपके पास एक option होगा you have the option to switch your processor आप अपने प्रोसेसर को switch कर सकते हो एक नए प्रोसेसर के उपर जा सकते हो अगर मैं मान हो कि बाद में 4000 series के जो भी नहीं processor आएंगे AMD के तो उसके अंदर अगर मान लीज़े कोई R7 आता हो अगर आपके पास एक अच्छा खासा एक अच्छी VRM बाला B450 motherboard है और अगर आपने उसके साथ उसको pair किया था तो आप simply BIOS flash करो पुराने जो आपका 3500 हो उसको हटा हो नए Ryzen 7 लगा दो जबकि आपको पता हो इंटल की side अगर हम जाते हैं तो अगर हम अपने processor बदलते हैं तो हमको अपने motherboard भी बदलना पड़ता है क्योंकि इंटल ऐसे ही करता है कि जब भी उनको नए platform आता है कोई भी काफी ज़्यादा बुरी बात है और ये AMD के तरफ ये काफी ज़्यादा फाइदे वाली बात है अब बात करते कि अगर आप एक Intel के processor के साथ जाते हो तो आप उसे overclock नहीं कर सकते ये सबसे बड़ा एक बहुत बड़ा drawback है Intel के processor का जबकि AMD के साथ आपको सभी पता है आप सकते हो easily तो यह हम लोग को काफी ज़्यादा अच्छी flexibility के साथ हम लोग को देखने को मिल जाती है तो आप इसको overclock भी कर सकते हो इवन अगर आप इसको A320 motherboard के साथ pair करते हो देन आप अपने RAMS को भी overclock कर सकते हो इसके अंदर एक A320 motherboard लगा हुआ है और उसके अंदर मैंने RAMS को overclock कर रखा है तो यह चीज़ आप लोग को फाइदा मिल जाता है A320 motherboard के साथ अगर आपको budget नहीं हो और A320 ले रहे हो तो RAM overclock आप कर सकते हो और आपको जादा बेटर frequency वाली RAMS को support देखने को मिलता है जबकि उसकी side अगर आप जाओगे तो आप maximum उसके अंदर शाद 26 600 MHz तक की RAMS का फाइदा उठा सकते हो उसके उपर की RAMS लाओगे तो फाइदा नहीं होगा और अगर आप अपने CPU को overclock करते हो तो आप उसके extra potential को आगे ले जा सकते हो थोड़ी और अच्छी better performance उससे निकलवा सकते हो future में एक अच्छा से cooler ले लेना stock cooler की उपर भी आप slightly overclock कर सकते हो बहुत ज़्यादा तो नहीं कहूंगा थोड़ा बहुत overclock कर सकते हो कि हम सभी को पता है stock cooler Intel से ज़्यादा अच्छा होता है AMD का care वो छोड़ो but मैं आपको बता रहोगर आप एक थोड़ा और अच्छी cooler में invest करोगे तो आप उसे overclock करके थोड़ा और ज़्यादा उसके potential को high ले जा सकते हो at last जो हम लोगो फाइदा देखने को मिलता है AMD की साइड वो यह है कि हम लोगो इस पर PCI Express Gen 4.0 का support मिल जाता है हाँ हाँ मुझे पता है चड़ मत जाओ नीचे comment मत कर देना कि भाई इसके साथ हम X570 motherboard थोड़ी लेंगे बट मैं आपको फिर भी बता रहा हूँ अब feature तो feature होता है भाई कि हम लोगो इसके अंदर फायदा मिल रहा है इस चीज़ का तो मैं आपको बता रहा हूँ नहीं है मन AMD लेने का तो ठीक है भाई चले जाओ बस यह extra benefits जो मिलते है वो मैंने आप लोगो बता दिये कि AMD के साइड हमें मिल जाते है तो अगर आप Intel का लेना चाते हो तो कोई दिक्कत निया आप जाके ले सकते हो सेम performance मिलेगी बट AMD में कुछ extra benefits उसके अप नहीं है और पता नहीं यार AMD कब छोड़ेगा Intel का पीछा भाई एक दिन मुझा लग रहा है Intel बहुत जादा बरबाद हो जाएगी और AMD बहुत आगे निकल जाएगी खेर Intel fanboys dislike मत करना यह मेरा एक opinion था जो कि मैंने आप लोगो वीडियो में चाते चाते बता दिया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को अभी भी नहीं कर आए तो मैं मिलूँगा आपसे एक और नए वीडियो में तक तक के लिया थैंक्स और वाचिंग